आज गर्म तवे पर बर्फ़ में दूध डालेंगे, देखकर चौंक जाएंगे फ्रेंड, मगर वीडियो को पूरा देखिएगा, बहुत ही कमाल का है। तो कुछ ऐसे ही टिप्स एंड ट्रिक्स लेके आई हूँ जिससे आपके डेली का काम तो आसान होगा ही, साथ ही साथ आप इन सारे टिप्स के थ्रू ढेर सारे पैसे और समय की बचत भी कर सकती हैं। और ख़ास बात यह है कि इन सारे टिप्स के ऊपर आपका एक रुपया भी खर्च होने वाला नहीं है। तो चलिए फ्रेंड, देर नहीं करते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने कुछ पुराने पिलो कवर लिए हैं। जब तकिया का कवर पुराना हो जाता है, कलर डल हो जाता है, तो हम इसे हटा देते हैं, इसे यूज नहीं करते हैं। तो इसे दूसरे तरीके से यूज़ कर सकते हैं ना। तो उसके लिए आप एक पुराना तकिया का कवर ले लें और तकिए के कवर के बराबर का कोई भी इस तरीके का पॉलीथीन ले लें। तो ये जो पॉलीथीन है ये ग्रोसरी का है। जब हम चावल दाल वगैरह लेकर आते हैं तो इस तरीके के पॉलीथीन में आता है। तो अब इस पॉलीथीन को हम इस तकिया कवर के अंदर डाल देंगे। आपके पास जो भी पॉलीथीन हो ले लीजिएगा। अब इस तरीके से हमें इसे अच्छे से सेट कर देना है इसमें। उसके बाद फ्रेंड, आप अपने बर्तनों को सुखाने के लिए इसका यूज़ कर सकती हैं। जब हम बर्तन को धुल कर अपने किचन प्लेटफॉर्म पर रखते हैं तो बहुत ज़्यादा गीला हो जाता है। कभी-कभी तो प्लेटफॉर्म पर से पानी नीचे भी गिर जाता है, जिससे पूरा किचन गीला हो जाता है। तो आप इस तरीके से इसका यूज़ कर लें, इससे आपका किचन प्लेटफॉर्म भी गीला नहीं होगा और बर्तन भी इसमें जल्दी सूख जाते हैं। तो ये आइडिया मुझे बहुत पसंद आया। आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जब आप बर्तन को बास्केट में रखती हैं तो बास्केट को भी इसके ऊपर रख सकती हैं, उससे भी पानी इसके अंदर आएगा। रात को किचन और बर्तन साफ़ करने के साथ-साथ हम चकला और बेलन को भी बहुत अच्छे से साफ़ करके रखते हैं। मगर जब हम किचन का लाइट बंद करके सोने के लिए चले जाते हैं तो किचन में जो कॉकरोच, कीड़े या छिपकली रहती हैं वो घूमने लगते हैं, जिससे वो चकले और बेलन के ऊपर भी आ जाते हैं और हमें वो दिखते नहीं हैं। तो हमें लगता है कि ये तो अच्छे से साफ़ है और सुबह में हम तुरंत रोटी बनाना शुरू कर देते हैं। तो ऐसी गलती ना करें, आप हमेशा चकला और बेलन को इस तरीके से एक पॉलीथीन में करके रखें। ऐसे करके रखने से ये बंद रहेगा और इसके ऊपर कॉकरोच, कीड़े या छिपकली नहीं आएंगी और आपको सुबह में इसे धोने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट टिप मेरा अगरबत्ती को लेकर है। जब हम अगरबत्ती को जलाते हैं तो कभी-कभी अगरबत्ती बहुत जल्दी जलकर ख़त्म हो जाता है और इसका जो खुशबू है वो अच्छे से आता ही नहीं है। तो उसके लिए आप ये छोटा सा हैक ज़रूर से ट्राई करिएगा फ्रेंड, इससे आपकी अगरबत्ती लंबे टाइम तक जलेगी और इसका जो खुशबू है वो डबल होकर आएगी। तो उसके लिए आप हाथ में इस तरीके से पानी लगा लें, उसके बाद अगरबत्ती को इस तरीके से हाथ में लेकर पानी को लगाएं।
जब आप ऐसे पानी लगाएंगी तो अगरबत्ती के ऊपर अच्छे से पानी का एक कोटिंग हो जाएगा। तो आपको दो तीन बार इस तरीके से पानी को लगा देना है। उसके बाद आप क्या करें, इसकी जो खुशबू है उसको बढ़ाने के लिए इसके ऊपर कोई भी अच्छी सी खुशबू वाले टेलकम पाउडर का यूज़ कर लें। इस तरीके से पाउडर को इसके ऊपर छिड़क दें। अब प्लेट को उठाकर इस तरीके से शेक कर लें ताकि जो पाउडर है वो अगरबत्ती में अच्छे से कोट हो जाए। अगर वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर से करिएगा। तो यहाँ पर देखिए हमने अगरबत्ती में पाउडर को अच्छे से लगा दिया है, ये देखिए। तो बस इसी तरीके से हमें पाउडर को इसमें लगा देना है। अब ये मत सोचिएगा कि इसमें हमने पानी लगाया है तो ये जलेगा नहीं। तो चलिए अब इसे मैं जलाकर आपका डाउट भी क्लियर कर देती हूँ। बहुत अच्छे से जलेगा और इतना स्लोली जलेगा ना कि आपके घर में इसकी खुशबू पूरा कोने-कोने तक पहुंच जाएगी। और पाउडर डालने की वजह से इसमें से डबल खुशबू आएगा। अगरबत्ती का तो अलग से आएगा ही, साथ ही साथ उसमें पाउडर का भी आएगा। यहाँ पर मैंने कुछ बर्फ़ के क्यूब्स लिए हैं। बर्फ़ का इस्तेमाल करते हैं कोल्ड ड्रिंक वगैरह में, मगर आज इसका इस्तेमाल करेंगे गर्म तवे पर दूध के साथ। क्यों करना है, कैसे करना है वो भी दिखाऊंगी, मगर बहुत ही कमाल का है और इसके थ्रू आपका बहुत सारा पैसा भी बचेगा। तो गैस को ऑन करेंगे और गैस का फ्लेम लो कर देंगे। उसके बाद तवे को रखेंगे, तवे के ऊपर बर्फ़ डालेंगे। तो पाँच से छः क्यूब मैं इसमें बर्फ़ को डाल दे रही हूँ। अब इसमें तीन से चार चम्मच दूध डालेंगे। यहाँ पर आप पका हुआ या कच्चा कोई भी दूध ले सकती हैं, गाय का दूध है तो ज़्यादा अच्छा है। अब दोनों को मिलाते हुए हम पकाएंगे। अब यहाँ पर आपको लगेगा कि जब दूध को पकाना था तो बर्फ़ डालने की क्या ज़रूरत है, मगर फ्रेंड जब हम दूध को डायरेक्ट तवे पर पकाएंगे तो दूध जलना शुरू हो जाएगा। अगर साथ में बर्फ़ डालते हैं तो दूध नहीं जलेगा और ये अच्छे से पक जाएगा, यानी बर्फ़ का जो पानी है वो जलेगा। तो देखिए ये अच्छे से मेल्ट हो गया है दूध में और इसमें उबाल भी आ गया है। तो अब इसमें हम डालेंगे वन फोर छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। कुछ और चीज़ें भी इसमें डालेंगे फ्रेंड, वो हम आगे वीडियो में आपको दिखाऊंगी। तो हल्दी पाउडर डालने के बाद अब इसे हम लगातार इस तरीके से चलाते हुए पका लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखें और इस तरीके से चलाते रहें। तो देखिए फ्रेंड, इसमें बहुत ही अच्छे से उबाल आ गया है और ये पकना भी शुरू हो गया है। तो अभी आप देख सकती हैं कि ये पककर आधा हो गया है। तो अब गैस का फ्लेम बंद करेंगे और इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे।
अब निकालने के बाद हमें इसे रख देना है ठंडा होने के लिए। उसके बाद हम आगे का प्रोसेस करेंगे। तो अभी ये अच्छे से ठंडा हो गया है। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच भरकर बेसन और बेसन को हमें इसमें अच्छे से मिला लेना है। तो इस तरीके से चलाते हुए इसे अच्छे से मिला लें, जो इसमें गुठली है उसे फोड़ दें। और देखिए अच्छे से हमने इसको मिला लिया है। अब इसे रखते हैं साइड में। यहाँ पर मैंने लिया है एलोवेरा। अगर आपके पास इस तरीके का फ्रेश एलोवेरा है तो आप इसका यूज़ करें, अगर ये नहीं है तो आप एलोवेरा जेल का भी यूज़ कर सकती हैं। तो इसे इस तरीके से आप काट लें। उसके बाद चाकू से हल्के हल्के हाथ से इसे इस तरीके से निकालें। जब आप चाकू से ऐसे निकालेंगे ना तो इसमें गुठली नहीं आएगा, एकदम लिक्विड फॉर्म में होकर निकलेगा। तो देखिए मैंने एक चम्मच के करीब एलोवेरा जेल निकाल लिया है। अब इसे हम इसमें डालकर अच्छे से मिलाएंगे। फ्रेश एलोवेरा का यूज करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा फ्रेंड। और जब इसे आप इस पेस्ट के अंदर मिलाएंगी तो ये कुछ इस तरीके से मिक्स होगा। अब इसे थोड़ा सा और अच्छा बनाने के लिए इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच ग्लिसरीन। अगर ग्लिसरीन नहीं है तो आप इसके जगह पर वन फोर छोटा चम्मच कोकोनट ऑयल डाल दें। उसके बाद इसे अच्छे से मिला लें। फ्रेंड इसे हमें बहुत अच्छे से मिलाना है, क्योंकि जब आप इसे अच्छे से मिलाएंगे ना तो ये देखने में कुछ अलग ही हो जाता है, जो मैं आपको आगे वीडियो में दिखाऊंगी। तो पहले इसे अच्छे से फेंट लेती हूँ। और अभी आप देख सकती हैं ये अच्छे से मिक्स हो गया है और ये देखिए कुछ इस तरीके का हो गया है। तो चलिए अब इसे हम यूज करके दिखाते हैं। फ्रेंड दिवाली अभी आने वाला है और दिवाली की सफाई करने में हमारे जो हाथ होते हैं वो भी ख़राब हो जाते हैं और जो धूल मिट्टी होता है उसकी वजह से हमारे स्किन भी ख़राब हो जाता है फेस का। तो आप इसे अपने हाथ पर, फेस पर, गर्दन पर इस तरीके से लगाकर पाँच मिनट के लिए ऐसे रब कर लें। अब इस तरीके से मसाज करने के बाद आप इसे छोड़ दें जब तक ये सूख नहीं जाता है। यकीन मानिए फ्रेंड, आपको पार्लर जाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इतना ये असरदार रहता है। जब ये अच्छे से सूख जाएगा तो आप इस तरीके से वापस से मसाज कर लें। जब आप ऐसे रब करेंगे ना तो जो आपके हाथ में फेस पर छोटे-छोटे बाल रहते हैं वो भी निकल जाते हैं और डेड स्किन है तो वो भी रिमूव हो जाता है। तो इस तरीके से मसाज करने के बाद आप हाथ को अच्छे से धो लें नॉर्मल पानी से। तो फ्रेंड जो हमने इसमें ग्लिसरीन और एलोवेरा डाला है उसकी वजह से आपका हाथ बहुत ही सॉफ्ट रहेगा और दूध और हल्दी की वजह से आपके जो स्किन है वो ग्लो करेगी। तो आपको पार्लर जाके बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, आप इस तरीके से अपने स्किन का केयर कर सकती हैं। अगला टिप मेरा नमक को लेकर है।
यहाँ पर मैंने एक प्लास्टिक का टब लिया है। अब इसके अंदर एक चम्मच नमक डालेंगे। नमक के साथ डालेंगे उजाला। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा उजाला इसमें डाल देती हूँ। अब इसमें डालूँगी पानी। तो पानी हमें एक से दो लीटर के करीब डाल देना है। अब इसको हमें अच्छे से मिलाना है जब तक कि जो नमक है वो पानी में घुल नहीं जाता। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड, ये अच्छे से मिक्स हो गया है। तो अब इसमें डालेंगे वाइट कपड़े। फ्रेंड, अक्सर लोगों की शिकायत रहती है कि कपड़े में जब वो उजाला लगाती हैं तो उजाला सब जगह बराबर नहीं रहता है कपड़े में, कहीं पर ज़्यादा कहीं पर कम रहता है, कहीं पर लगता ही नहीं है। तो अगर आप नमक के साथ इस तरीके से इस पे उजाला लगाएंगी तो बहुत अच्छे से लगेगा और एकदम बराबर लगेगा, कोई ऐसा जगह नहीं रहेगा जहाँ पर कम और ज़्यादा है। तो देखिए बस इस तरीके से इसमें कपड़े को डाल देना है, फिर निकालना है और अच्छे से निचोड़ लेना है। निचोड़ने के बाद आपको एक और काम करना है, इस तरीके से कपड़े को झटकना है। झटकने से होता ये है फ्रेंड कि जो उजाला का कलर है वो सब जगह इक्वल भी हो जाता है, अगर थोड़ा भी इधर उधर रहता है तो। अब यहाँ पर मैंने रस्सी पर इसे डाल दिया है और आप देख सकती हैं जो उजाला का कलर है वो कपड़े के ऊपर बहुत ही अच्छे से आ गया है, थोड़ा सा भी कहीं पर भी ज़्यादा या कम नहीं है। तो फ्रेंड, आज का वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए एक अच्छे से वीडियो के साथ फिर से मिलती हूँ, तब तक के लिए bye bye and take care.